Hello students, welcome back to my YouTube channel THEKNOWLEDGENUKKAD और मैं हूं आपकी टीचर रेणु धाकड़। तो पिछले वीडियो में हमने पढ़ा था लार्ज नंबर्स इन प्रैक्टिस और अभी हम पढ़ने जा रहे हैं कुछ क्वेश्चंस जो हमने पिछले वीडियो में पढ़ा था उसके ऊपर। तो यहाँ पे हमको क्वेश्चन दिया हुआ है, क्वेश्चन नंबर वन है how many milligrams make one kilogram. तो वन किलोग्राम इक्वल टू कितने मिलीग्राम्स होते हैं, ये हमने पिछले वीडियो में पढ़ा था, लेकिन यहाँ पे क्वेश्चन है तो हम इसको सॉल्व करेंगे। तो वन ग्राम इक्वल टू कितने मिलीग्राम होते हैं, वन ग्राम इक्वल टू वन थाउजेंड milligram होते हैं, ठीक है। और वन किलोग्राम इक्वल टू कितने ग्राम होते हैं, वन थाउजेंड ग्राम होते हैं, ये हम पढ़ चुके हैं ऑलरेडी। अब हम निकालेंगे कि मिलीग्राम कितने होते हैं, तो one kilogram equal to one thousand multiply by one gram अगर मैं कर दूं तो कुछ फ़र्क पड़ेगा इस पर? नहीं फ़र्क पड़ेगा। अब यहाँ पे वन ग्राम की वैल्यू कितनी है, कितनी है वन थाउजेंड मिलीग्राम। तो हम वन ग्राम की जगह पे क्या लिख देंगे, वन थाउजेंड मिलीग्राम। तो one kilogram equal to one thousand multiply by one thousand milligram. तो हमारे पास कितना आ जाएगा, वन और सिक्स जीरोज, one two three four five six. अब हम इसमें कॉमा लगाएंगे तो कैसे, इंडियन नंबर सिस्टम से पहला कॉमा वन डिजिट छोड़ के और दूसरा कॉमा टू डिजिट छोड़ के, तो हमारे पास ये कितना हो गया, ten lakh, ten lakh milligrams. Ones, tens, hundred, thousand, ten thousand, lakh and ten lakh, ठीक है। तो इस तरह से हम रीड करते हैं नंबर्स को इंडियन नंबर सिस्टम में। तो ये कितना हो गया, टेन लाख मिलीग्राम। तो हमारा आंसर क्या हो गया, हम यहाँ पे क्या लिखेंगे, टेन लाख मिलीग्राम्स, ठीक है। क्वेश्चन नंबर टू है, a box contains two lakh ones, tens, hundred, thousand, ten thousand and lakh. इस तरह से हम रीड करते हैं। तो a box contains two lakh medicine tablets each weighing twenty milligram. Like हमारे पास ये बॉक्स है और इस बॉक्स में कितनी टैबलेट रखी हुई हैं, टू लाख टैबलेट रखी हुई हैं। हर एक टैबलेट का वेट कितना है, वन टैबलेट का वेट कितना है, One tablet weight equal to क्या है? Twenty milligram, twenty milligram. What is the total weight of all tablets in the box in grams and kilograms? तो हमको क्या निकालना है कि टोटल वेट निकालना है, किस में निकालना है? GRAMS में निकालना है और KILOGRAMS में निकालना है। तो एक टैबलेट का कितना वेट है? ट्वेंटी। तो टू लाख का कितना हो जाएगा बताइए? इसको हम टू लाख से क्या करें, मल्टीप्लाई कर दें तो हमारे पास कितना आ जाएगा? फोर और जीरो कितने आएंगे? फाइव, फोर और जीरो कितने आएंगे? तो ये हो गया हमारे पास में six zeros, one two three four five six, comma लगाएंगे तो हमारे पास कितना आ गया? Forty lakh milligram. Total weight कितना हो गया हमारे पास में? टू लाख टैबलेट का टोटल वेट इन MILLIGRAMS कितना हो गया? फोर्टी लाख। अब हमको क्या करना है, GRAMS में निकालना है। हमने पढ़ा था कि वन ग्राम इक्वल टू कितना होता है? वन थाउजेंड मिलीग्राम। तो वन ग्राम इक्वल टू कितना है? One thousand milligram. तो अभी हम क्या करेंगे, इसको हम ऐसे लिख सकते हैं, ऊपर वाले नंबर को, इस नंबर को कैसे लिख सकते हैं? Four thousand multiply by one thousand लिख सकते हैं, तो हमारा फोर लाख ही आएगा मिलीग्राम। तो अब हम क्या करेंगे, four thousand one thousand milligram की जगह पर हम क्या लिख देंगे, वन ग्राम। तो हमारे पास कितना आ गया ये, फोर थाउजेंड ग्राम, ये आ गया हमारा GRAMS में। अभी हमको किस में निकालना है इसको, KILOGRAMS में। तो वन किलोग्राम इक्वल टू कितना होता है, वन थाउजेंड ग्राम। तो अब हम ये जो फोर थाउजेंड है इसको कैसे लिख सकते हैं, four multiply by one thousand gram. One thousand gram की जगह पे क्या लिख देंगे हम, वन किलोग्राम। तो four multiply by one kilogram equal to कितना हो गया, फोर किलोग्राम। तो हमारा आंसर क्या हो गया, फोर किलोग्राम। तो हमारा आंसर इन KG कितना हो गया, four kilogram, and in gram answer कितना हो गया हमारा, फोर थाउजेंड ग्राम। तो ये हो गया हमारे दोनों answer. Now our next question is how many centimetres make a kilometre. तो हम पिछले वीडियो में पढ़ चुके हैं कि वन वन KILOMETRE इक्वल टू कितने METRE होते हैं? वन थाउजेंड METRE होते हैं। और वन METRE इक्वल टू कितने CENTIMETRE होते हैं? हंड्रेड CENTIMETRE होते हैं। तो अभी हमें क्या करना है कि अगर मैं वन KILOMETRE को ऐसे लिख दूं टेन मल्टीप्लाई बाई हंड्रेड METRE, तो कुछ फ़र्क पड़ेगा। तो अब मैं वन KILOMETRE को कैसे लिख सकती हूँ? वन थाउजेंड मल्टीप्लाई बाई वन METRE, और वन METRE इक्वल टू कितना है? हंड्रेड CENTIMETRE. तो हम क्या लिखेंगे? वन KILOMETRE equal to one thousand multiply by hundred centimetre. तो वन KILOMETRE इक्वल टू कितना हो गया? वन और five zero, one two three four five. तो हम कॉमा लगाएंगे। तो ये कितना हो गया हमारे पास में? Ones, tens, hundred, thousand, ten thousand and lakh. तो कितना हो गया? वन लाख CENTIMETRE. तो ये हो गया हमारा आंसर। तो वन KILOMETRE इक्वल टू कितने CENTIMETRE होते हैं? वन लाख CENTIMETRE होते हैं। Our next question is name five large cities in India, find their population and also find the distance in kilometres between the each pair of these cities. ये आपका थोड़ा थियोरेटिकल क्वेश्चन है, इसलिए मैंने पूरा डेटा यहाँ पर आपको लिखा हुआ है। तो हमने क्या किया, फाइव सिटीज़ ले ली, दिल्ली, बेंगलोर, मुंबई, जयपुर एंड हैदराबाद। अब जो दिल्ली की पॉपुलेशन है वो कितनी है? Three two nine four one triple zero. तो हम इसको कैसे रीड करेंगे? पहला कॉमा थ्री डिजिट छोड़ के, दूसरा कॉमा टू डिजिट छोड़ के और तीसरा कॉमा भी टू डिजिट छोड़ के। तो हमारा ये नंबर क्या हो गया? Ones, tens, hundred, thousand, ten thousand, lakh, ten lakh and crore. तो ये कितनी वैल्यू हो गई? Three crore twenty nine lakh forty one thousand. तो मैंने आपको ये इंडियन नंबर सिस्टम में बताया है, इसका वीडियो मैं पहले बना चुकी हूँ। अगर आपको वो देखना है तो उसकी लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी हुई है, आप वहाँ जाकर उसको देख सकते हैं। तो ये हो गया हमारा three crore twenty nine lakh forty one thousand is population of the Delhi city. Population of Bangalore कितनी है? चलिए अभी इसकी हम पॉपुलेशन इंटरनेशनल नंबर सिस्टम में निकालते हैं। तो पहला कॉमा थ्री डिजिट छोड़ के और दूसरा कॉमा भी थ्री डिजिट छोड़ के। अब, अब हम इसको रीड कैसे करेंगे? Ones, tens, hundred, thousand, ten thousand, hundred thousand, million and ten million. तो ये कितना हो गया? Thirteen million six hundred eight thousand. तो ये हो गई हमारी बेंगलोर सिटी। नेक्स्ट है हमारा Population of Mumbai 2 crore 12 lakh 97,000. Population of Jaipur 42 lakh and population of Hyderabad 92 lakh 83,000. तो ये अप्रॉक्स है, अभी कुछ कम ज़्यादा भी हो सकती है, बट ये मैंने आपको अप्रॉक्स पॉपुलेशन बताई है इन सिटीज़ की। तो इस तरह से हम नंबर्स को रीड करते हैं। Now distance between Delhi to Mumbai, Delhi to Mumbai कितनी डिस्टेंस है? 1436 kilometre. Distance between Bangalore to Jaipur 1921 kilometre and distance between Hyderabad to Delhi is 1581 kilometre. तो ये हो गया डिस्टेंस और ये हो गई यहाँ पे population. Now our next question is conversion of the units. Conversion of units, that is our next question. तो क्वेश्चन नंबर 1 है 780 metre equal to how many centimetre. 780 metre equal to how many centimetre. तो मैंने आपको पिछले वीडियो में बताया था कि हम कन्वर्जन किस तरह से करते हैं। तो हमको दिया हुआ है 780 METRE और हमें निकालना क्या है, CENTIMETRE. तो कैसे निकालते हैं? We know that 1 metre equal to how many centimetre, 100 centimetre. तो अगर मैं 1 METRE को 780 से मल्टीप्लाई कर दूं तो 780 METRE हो जाएगा और वही हमको निकालना है। और इधर भी हम क्या करेंगे, 780 से मल्टीप्लाई, तो दोनों साइड में हमने 780 से मल्टीप्लाई कर दिया। तो 780 METRE इक्वल टू 78 और 30। तो हमारा आंसर कितना हो गया, 78,000 CENTIMETRE. तो आंसर इज 78,000। क्वेश्चन नंबर 2 है 190 metre equal to how many millimetre. तो 190 metre equal to how many millimetre question हमें करना है। तो इसको हम कैसे करेंगे, हमको पता है कि 1 CENTIMETRE इक्वल टू कितना होता है, 10 MILLIMETRE, और 1 METRE इक्वल टू कितना होता है, 100 CENTIMETRE. तो MILLIMETRE में कितना हो जाएगा अभी, 1 METRE इक्वल टू 1000 MILLIMETRE हो गया। अगर हम 1 METRE को किससे मल्टीप्लाई कर दें अभी, 190 से, तो 190 मल्टीप्लाई बाई 1 METRE, और इधर भी हम इसको 190 से मल्टीप्लाई कर देंगे 1000 MILLIMETRE. तो हमारे पास में 190 METRE इक्वल टू कितना MILLIMETRE हो गया, 190 और 30। तो ये हो गया 1,90,000 MILLIMETRE. तो हमारा आंसर क्या हो गया, Our answer is one lakh ninety thousand. Now question number 3 is 937 centimetre equal to how many millimetre? तो इसको हम कैसे करेंगे? 937 centimetre equal to how many millimetre? तो अभी इसको करने के लिए हम क्या करेंगे, हमको पता है कि 1 CENTIMETRE इक्वल टू कितने होते हैं, 10 MILLIMETRE होते हैं। तो 937 CENTIMETRE इक्वल टू कितने हो जाएंगे, 937 को हम मल्टीप्लाई किससे कर देंगे, 10 से MILLIMETRE. तो हमारे पास आंसर कितना जाएगा, 9370 MILLIMETRE. तो हमारा आंसर क्या हो गया, 9370 millimetre. Question number 4 is 12 kilometre equal to how many centimetre. हमारा क्वेश्चन है 12 kilometre equal to how many centimetre. We know that 1 metre equal to how many centimetre, 100 centimetre. 1 kilometre equal to 1000 metre. तो 1 kilometre equal to in centimetre 1 lakh. इसको मैंने डायरेक्ट लिख दिया है अभी कि हम पिछली क्लासेस में ऑलरेडी पढ़ चुके हैं। अगर हम क्या करेंगे, 1000 को 100 से मल्टीप्लाई करेंगे, क्योंकि हमको किस में चाहिए, CENTIMETRE में चाहिए। तो कितना आ जाएगा ये, 1 लाख आएगा। आप करके देख लीजिएगा, 1 लाख आएगा। तो 12 kilometre equal to how many centimetre, 12 को मल्टीप्लाई किससे कर देंगे, 1 लाख से, 1 लाख CENTIMETRE. तो हमारे पास कितना आ गया, 12 लाख CENTIMETRE. ठीक है, तो हमारा answer is 12 lakh centimetre. Next question is in 35 kilometre how many millimetre. तो हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है that in 35 kilometre how many millimetre will be. 35 kilometre equal to how many millimetre. तो हमको पता है कि 1 KILOMETRE में CENTIMETRE कितने होते हैं, 1 लाख CENTIMETRE होते हैं। और 1 CENTIMETRE में MILLIMETRE कितने होते हैं, 10 MILLIMETRE होते हैं।
तो हम क्या करेंगे, 1 kilometre इक्वल टू 1 लाख को मल्टीप्लाई किससे करेंगे, 10 से, और यहाँ पे आएगा क्या अपना MILLIMETRE. तो हमारी जो UNITS हैं वो किस में आ गई, KILOMETRE एंड MILLIMETRE में। तो ये हो गया हमारा 10 लाख MILLIMETRE. तो 35 KILOMETRE इक्वल टू कितना हो जाएगा, 35, 1 2 3 4 5 6, और यहाँ लगा देंगे हम कॉमा। तो हमारा कितना हो गया, 3 करोड़ 50 लाख। कितना हो गया, 3 करोड़ 50 लाख MILLIMETRE. ये हो गया हमारा आंसर। तो आंसर क्या हो गया यहाँ पे, बहुत लंबी यूनिट है, 3 करोड़ 50 लाख। Our next question is how many meters in 836 kilometer. तो ये तो इजी क्वेश्चन है, इसमें इतना कुछ नहीं है। 1 kilometre equal to 1000 METRE होते हैं। 836 KILOMETRE इक्वल टू कितना हो जाएगा, 836 को हम 1000 से मल्टीप्लाई करेंगे तो ये हमारा हो जाएगा METRE में। तो हमारा आंसर क्या हो गया, eight thirty six, eight lakh thirty six thousand metre.